Welcome to my channel Sequence Study. आज हम कर रहे हैं a road side stand. A road side, road मतलब सड़क के किनारे खड़ा हुआ स्टैंड। अब यहाँ पर जो स्टैंड है वो क्या है, वो जो लोग झोपड़ छोटी छोटी सी दुकानें सी लगा लेते हैं शेड डाल के। जब हम जा रहे होते हैं कि जैसे आप मंसूरी जा रहे हैं, पहाड़ों के इलाकों में घूमने जा रहे हैं, कहीं हम जब घूमने जा रहे होते हैं ऐसे सीनरिक ब्यूटीज़ देखने, तो उनकी जो साइड पर, हाईवेज़ की साइड पर छोटे छोटे से क्या लग जाते हैं ना, एक जो है शेड से बना के जो कभी कोई सामान बेचने लग जाते हैं, जिसमें या तो वो बैठ कर जो है उनके छोटे से घर होते हैं वो छोटे छोटे से, और उनमें जो है वो बैठ कर या तो सब वहाँ के जो उनकी जो अवेलेबिलिटी होती है, जैसे बेरीज मिलती हैं, जंगली फल से मिल जाते हैं, वो बेचना शुरू कर देते हैं, क्योंकि काफ़ी गरीब लोग होते हैं और जब वहाँ पे कुछ उगता है तो उनकी वहाँ पे वो वेजिटेबल्स लगा कर बैठ जाते हैं। तो ये है अ ROADSIDE STAND. तो इसमें उनकी, उन लोगों के बारे में आप बताया गया है कि इन लोग, ये लोग कितने गरीब होते हैं और हम लोग जो है इनकी तरफ जा रहे होते हैं अपनी कारों में बैठ के और कुछ भी केयर नहीं करते हैं, ना इनकी हेल्प करते हैं, और वो बिल्कुल अनदेखा करके अपने जब घूमने जा रहे हैं बस उसी डेस्टिनेशन की तरफ चलते जाते हैं without caring for these people, कि ये हमारे इंतज़ार में बैठे रहते हैं कि शायद कोई गाड़ी रुके और इनसे कुछ खरीदे, जिससे कि इनके पास कुछ पैसा आए और ये अपनी ज़िंदगी थोड़ी सी ढंग से मतलब खाने के लिए इनकी प्रॉब्लम सॉल्व हो सके। ठीक है, तो इसी मतलब इसी प्रॉब्लम को लेकर जो है राइटर ने ये पोएम लिखी है, क्योंकि वो जो है राइटर हैं ये बहुत ज़्यादा मतलब खुद एक फार्मर रह चुके हैं और इनको उनकी मतलब पता है कि भाई उनकी क्या प्रॉब्लम्स होती हैं, तो उन्होंने इसी तरह से इसलिए उन्होंने एक्सप्रेस किया है। जो हम फेस करते हैं वही एक्सप्रेस हमारी पोइट्री में भी आ जाता है। तो इन्होंने कुछ ऐसे ही एक्सपीरियंस थोड़ा बहुत देखा है, करा है, तो इस वजह से इन्होंने ये पोएम में पूरा एक्सप्रेस किया अपने व्यूज़। तो इनका नाम है रॉबर्ट फ्रॉस्ट, जिन्होंने ये पोएम लिखी है। अब देखो ये इनकी एक लंबी पोएम उसमें से एक तो एक हिस्सा होता है, है ना। आप देखो स्टार्ट करते हैं इसको। The little old house was out. The little old house, little मतलब छोटा सा घर, जो क्या था, was out with a little new shed. अब वो बाहर है, ऐसे मतलब सड़क किनारे बना है, और वो जो है उसके ऊपर जो उन्होंने कोशिश की है कि नया सा शेड डाल दिया जिससे कि वो थोड़ा सा साफ लगे। छोटा सा गंदा सा घर है, छोटा सा ऐसे ही है ना, उसके ऊपर एक नया शेड इसलिए डाल दिया जिससे कि थोड़ा सा वो ठीक लगे। In front at the edge of the road where the traffic sped. अब वो कहाँ पर है, सड़क के किनारे पर है, जहाँ से बहुत तेज़ी से ट्रैफिक निकलता है। A roadside stand that too pathetically pled, अब it would not be fair to say for a dole of bread. अब ये जो ROADSIDE STAND है, इसको कहते हैं ROADSIDE STAND. अब ये जो खड़ा है ये पैथेटिकली मतलब बहुत ज़्यादा जैसे कि, अ, तरस खाने वाली बात हो जाती है, इस तरह से खड़ा है और रिक्वेस्ट कर रहा है। It would not be fair to say, तो ये गलत नहीं होगा कहना कि वो किस लिए क्या मतलब वो क्यों उसकी दया मतलब ऐसी वो परिस्थिति है कि वो मतलब एक तरह से प्लीड कर रहा है किसके लिए कि भाई मुझको आ, मेरी हेल्प करो मुझे से सामान खरीदो और किस लिए? For a dole of bread कि बराबर एक तरह से डोल का मतलब ये होता है चैरिटी करना। कि भाई मेरे को सिर्फ़ ऐसे पैसे नहीं चाहिए भीख मेरे से वेजिटेबल्स ले लो मेरे से जो है बेरीज ले लो और मुझे पैसे दे दो। But for some of the money पर कुछ पैसों के लिए द कैश वो पैसा जो उन अमीर आदमियों के पास होता है जो कारों में जा रहे हैं हुज फ्लो सपोर्ट्स जिनका जो पैसा वो सपोर्ट करते हैं अपने लिए। किस काम के लिए? The flower of cities अब फ्लावर ऑफ़ सिटीज़ का मतलब यहाँ पे ये हो सकता है कि जो वहाँ के जो मतलब फूलों को रख, अपने फूलों का क्या करने के लिए कि उनके फूल ना क्या हो मतलब सूखे मत तो ये अपने ऐशो आराम के लिए, है ना? तो उसमें से थोड़ा सा पैसा ये ROADSIDE STAND वाले मांगते हैं फ्रॉम सिंकिंग कि ये कहीं ये मर ना जाए, ख़त्म ना हो जाए, है ना? डूबने से इनको मतलब वो पैसा जो है इनको बचा सकता है। एंड विदरिंग फेंट और मतलब ये क्या हो फेंट ना हो जाए मतलब कि जो तुम फूलों पर पैसा लगाते हो, अपनी लग्जरीज पे पैसा लगाते हो कि वो ख़राब ना हो, अगर ये पैसा जो है तुम इन ROADSIDE STAND वालों के पास ऊपर लगाओगे तो ये मांगते वो पैसा है कि तुम हमारे पास भी थोड़ा सा पैसा लगाओ, नहीं तो हम क्या हो जाएँगे, डूब जाएँगे। डूबने का ये पानी में नहीं मतलब हम मतलब हमारी थोड़ी सी जो है हमें पैसा मिल जाएगा और हम खाना खा सकते हैं, है ना, लिविंग के लिए अपने पैसा मांगते हैं। अब देखो इसके ऊपर आंसर देखो the repetition of little in the first line suggest the inhabitants were poor with no comforts. ये इतने गरीब लोग हैं, लिटिल लिटिल इनके पास कोई कंफर्ट्स नहीं है, ऐसे आराम देने वाले कोई सोफे नहीं है, कुछ नहीं है इनके पास, ये क्या है, बहुत गरीब है। तो लिटिल मतलब छोटे से घर में छोट ये लोग रहते हैं, तो ये क्या है, बहुत गरीब है। नेक्स्ट जो है, which of the following is not the best explanation too pathetically plead. Too pathetically मतलब बहुत जैसे गरीब सा हो जाता है ना, pathetically the stand made a polite and fervent appeal, तो ये वाला आएगा इसका। नेक्स्ट आएगा स्टेट वाइज, क्योंकि इसमें ये बताना है कि कौन सा नहीं, तो और सब जो है वो पुअरली वर्डेड है, क्रूड राइटिंग लिखी है, बैग कर रहे हैं फॉर मर्सी एंड डोनेशन, है ना, सब तो आएँगे, ये ये वाला नहीं आएगा, सी वाला। State whether the given statement is true और फॉल्स। तो नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या है, फॉल्स है। The people who have put up the road side stand need free food more than anything else. उनको फ्री का खाना नहीं चाहिए, वो क्या कह रहे हैं ना कि हमारे को क्या करो, एक तरह से चैरिटी, चैरिटी किस तरह से होगी भाई, जो हमारे पास सामान है वो तुम खरीद लो और हमें पैसे दे दो। A dole of bread most probably means, अब देखो डोल का मतलब तो यही होता है कि चैरिटी करना। अब चैरिटी में हम जो है दान कहते हैं। अब यहाँ पे क्या कह रहे हैं वो चैरिटी फॉर फार्मर्स, इसलिए कौन सा बैठता है, चैरिटी फॉर फार्मर्स।
नेक्स्ट जो है आता है the poetic device. The poetic device used in the line the flower of cities from sinking and withering faint is a metaphor, क्योंकि इसमें कंपैरिजन किया गया है किसका, द फ्लावर ऑफ सिटीज़ का, कि जो फूल हैं शहरों के, मतलब कि वहाँ के जो अमीर लोग हैं जो मतलब उन अपने फूलों को मतलब अपने लग्जरीज़ के ऊपर जो पैसा लगाते हैं उसके लिए कि उनकी लग्जरीज़ ना ख़राब हों, डू मतलब इस तरह से। इसमें क्या है, कंपैरिजन है, इसलिए क्या है, मेटाफर है without using as and like. How did the roadside stand owner expect to get the city money? अब जो ROADSIDE STAND owner है वो कैसे एक्सपेक्ट करता है कि उसको शहर का पैसा मिल जाए? The ROADSIDE STAND owner plea for the rich city dwellers to stop and buy their wares. Wares क्या है इनके फ्रूट, जो उनके वहाँ फ्रूट्स और वेजिटेबल्स मिलते हैं, so that some money could flow into their hands, कि कुछ पैसा उनके पास आ सके। The polished traffic passed with a mind ahead. The polished traffic का ट्रैफिक, जो पॉलिश्ड का मतलब देखो क्या है, चमचमाता। हम किसी चीज़ को पॉलिश कर देते हैं तो उसका क्या मतलब होता है कि वो क्या होगी ना, पॉलिश करने के बाद हर चीज़ चमकती है। तो चमकती हुई क्या, कारें चमकती हुई हुई है इनकी, इनकी जो कारें हैं वो क्या है, चमकती हुई है। और क्या चमक रहा है, जब वो अमीर लोग हैं तो वो भी चमक रहे हैं। तो वो जो है वो कह रहे हैं कि जो कारें हैं और जो सड़क के ऊपर जो मतलब कारें भाग रही हैं, तो ये, ये भी कैसी है, बड़ी पॉलिश्ड है। पॉलिश का मतलब बड़े आराम से एकदम तेज़ी तेज़ी से ये कारें भागे जा रही हैं, ट्रैफिक। तो वो कह रहे हैं the polish traffic passed with a mind ahead. अब ये जो कारें हैं, ये जो सुंदर सुंदर चमचमाती हुई कारें हैं, ये भागती रहती हैं। तो इनमें जो ओनर्स बैठे हुए हैं, इनके जो माइंड है वो बिल्कुल अपने डेस्टिनेशन, मतलब इतने वो पक्के हैं कि भैया आप वो देखते ही नहीं है कि भैया ROADSIDE STAND मतलब ये दुकानदार भी हैं, इनकी तरफ भी थोड़ा सा केयर कर लें। नहीं, वो अपनी डेस्टिनेशन की तरफ ही भागते जाते हैं क्योंकि उनका माइंड सेट है कि भैया हमें अपने इस डेस्टिनेशन में घूमने जाना है। और if ever aside a moment, और अगर मान लो वो रुक भी जाते हैं एक मोमेंट के लिए वहाँ पर, देन आउट ऑफ सॉर्ट्स, तो वो बाहर निकल कर जब देखते हैं तो रोड साइड जो ये दुकानें, उल्टा वो क्या करते हैं ना, अपसेट हो जाते हैं उनको देखकर। अपसेट क्यों हो जाते हैं? क्योंकि वो तो रिच लोग हैं, उनको ऐसे लगता है। अब देखो आगे क्या लगता है, at having the landscape marred with the artless paint, कि भैया ये जो ROADSIDE STAND वाले हैं, ये जो गरीब बना रखे हैं झोपड़ झट्टी वाला, ये इसने क्या कर दिया, यहाँ की जो सुंदरता है, ब्यूटी है, इसको ख़राब कर दिया, ठीक है ना, विद द आर्टलेस पेंट, क्योंकि इन्होंने तो जो पेंट कर रखा है वो जो बोर्ड के ऊपर, वो भी कैसे कर रखा है, ऐसे ही कर रखा है, उसमें कोई आर्ट नहीं है।
क्या कर रखा है साथ में? ऑफर्ड फॉर सेल वाइल्ड अच्छा of signs that with N turn wrong and S turn wrong क्योंकि एन और एस के नॉर्थ साउथ डायरेक्शंस हैं। तो जो एन और एस भी लिखे हैं, वो भी गलत तरीके से इन्होंने लिखे हुए हैं। तो वो इसको भी देख के क्या हो जाता है कि साइन बोर्ड पे जो इन्होंने एन और एस लिखा है, वो भी गलत लिखा हुआ है। ठीक है ना? Offered for sale wild berries in wooden carts अब वो जो वाइल्ड बेरीज बेच रहे हैं, वहाँ पर जो बेरीज मिलती हैं जंग उधर की, उनके इलाके में, जब वो बेच रहे हैं वो अपनी लकड़ी की उसमें तो वो भी उनको क्या लगता है, बुरा, बुरी लगती है कि भाई ये तो सारी सीनिक ब्यूटी को क्या कर रहे हैं, ख़राब कर रहे हैं। और crook necked golden squash with silver warts और जो है ये गोल्डन ये जो है ना क्रुक वाले, ये क्या एक सब्ज़ी है। येलो कलर की है, होती है, जिसका जो है ऐसे जैसे बैंगन के टाइप की ये सब्ज़ी होती है। तो ये जो सब्ज़ी से जो बेच रही हैं क्रुक नेक्ड जिसका मतलब जो गर्दन है वो क्रुकड है मतलब ऐसे जैसे बैंगन के ऐसे हल्की सी किसी की टेढ़ी हो जाती है ना, इस तरह से है। और beauty rest in a beautiful mountain scene कि जो ये सुंदरता है इतनी ब्यूटीफुल सीन की, ये क्या कर रहे हैं इसको इसको ख़राब कर रही है। You have the money आप देखो, अब जब ये बातें ऑथर सुनता है या समझता है तो उसको बहुत बुरा लगता है। तो वो कहता है you have the money तो वो इन कार वालों को जो शहर से आ रहे हैं लोग, इनको कहता है कि you have the money तुम्हारे पास पैसा है। But if you want to be mean और अगर तुम सेल्फिश होना चाहती हो मतलब उस पैसे में से इस इनको कुछ भी नहीं देना चाहती हो तो वाई कीप योर मनी तो अपना पैसा अपने पास ही रखो। दिस क्रॉसली दिस क्रॉसली मतलब बड़े गुस्से में कहता है एंड गो अलोंग और चुपचाप करके यहाँ की गलतियाँ मत निकालो कि यहाँ पे ये बुरा लग रहा है, वो बुरा लग रहा है और चले जाओ। अगर तुम सेल्फिश हो, अगर पैसा नहीं देना चाहते इन गरीब लोगों को देन तुम यहाँ से क्या करो, चले जाओ। तो ये बात कौन कह रहा है? ऑथर कह रहा है। सजेस्ट टू पॉसिबल मीनिंग्स अब ये बात नहीं कि वो मतलब पोएम के थ्रू कह रहा है उनको कि भाई अगर तुम्हें नहीं पसंद है ये सीनिक ब्यूटी ख़राब कर रही है इनकी सी सब्जियाँ, ये बोर्ड नॉर्थ साउथ डायरेक्शन लिखा हुआ तो तुम यहाँ से जाओ। तो suggest two possible meanings of the word polished तो पॉलिश्ड जो है, यहाँ पे क्या एक्सप्रेस कर सकता है? Two possible meanings can be shiny cars और smooth efficient flow of traffic और जो एफिशिएंटली बड़ा पॉलिश मतलब पॉलिश सड़क मतलब ऐसी सड़कों के ऊपर जो भाग रही हैं एफिशिएंट फ्लो है किसका? ट्रैफ़िक का, उसको भी कह सकते हैं। नेक्स्ट आता है जो हमारा कि polished traffic is an example of transport epithet.
Next है साइट टेक्सचुअल एविडेंस। अब क्या टेक्सचुअल एविडेंस होगा इसमें? The Polish traffic passed with a mind ahead. तो इससे पता चलता है भैया वो तो अपने उसमें ही भाग रहे हैं, अपने डेस्टिनेशन में भागने का ही ध्यान है उनको। Which means that the motorist move towards the destination without paying attention to these roadside stand. Why did the city motorist not like the roadside stand? The city motorists do not like the roadside stand because they complain that they destroy the scenic beauty of the landscape and even their north and south on the sound, signboard is wrongly presented. Next आएगा इसमें विच आर द फॉलोइंग. अब इसमें से बताना है कि कौन सा वर्ड आउट ऑफ सॉर्ट्स है। आउट ऑफ सॉर्ट्स का मतलब तो यही आएगा, या तो इसमें से जो लगता है वो क्या बनेगा हमारा इरिटेबल, वो इरिटेट्स हो जाते हैं कि भैया ये नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन कैसे लिख के है ना, तो अपसेट हो जाते हैं ना। ये वैसे आउट ऑफ सॉर्ट्स का मतलब है कि अपसेट हो जाना, मगर यहाँ पे क्या आ जाएगा इसके accordingly irritable. Complete the sentence, तो इसमें क्या कहेंगे, सेंटेंस को कंप्लीट करना है। The motorist attitude towards the people like the road side stand owner is one of apathetic. Apathetic का मतलब क्या होता है, शोइंग नो इंटरेस्ट और कंसर्न। तो वो उनकी, उनकी तरफ नहीं ध्यान देते हैं कि उनकी कितनी बुरी हालत है और किस तरह से रह रहे हैं, है ना, तो उसको कहते हैं एपैथेटिक। नेक्स्ट आएगा हमारा विच ऑफ द, अब इसमें से कौन सा बोर्ड है जो आपको लगता है, तो ऑप्शन अपने आप से ही थर्ड वाला आएगा, है ना। नेक्स्ट आएगा स्टेट वेदर द, ये इसमें आएगा हमारा ट्रू वाली ऑप्शन। नेक्स्ट आता है the hurt to the scenery would not be my complaint. अब वो कहते हैं कि भाई उनको ये जो सीनरी ब्यूटी को क्या कर देते हैं, ये लोग ख़राब कर देते हैं। एक तो अपने क्या करते हैं, ऐसी सब्जियाँ गंदे उसमें टोकरी में लगा के बैठ जाते हैं लकड़ी वाले में, और फल ऐसे बेच रहे होते हैं, और ये बोर्ड के ऊपर जो लिखा है वो भी कोई ढंग से नहीं लिखा हुआ है। तो ये सब क्या करते हैं ना, वो कहते हैं ये सीनरी ब्यूटी को ख़राब करते हैं, जो अमीर लोग होते हैं, जो कार में जा रहे होते हैं। तो जो राइटर है वो कहता है the hurt to the scenery would not be my complaint, कि मेरी ये शिकायत नहीं है कि सीनरी ब्यूटी ख़राब हो रही है इन ROADSIDE STAND वालों से। So much as a trusting sorrow of what is unsaid, बल्कि मैं इस बात से हर्ट हूँ कि जो ट्रस्टिंग सॉरो, ट्रस्टिंग सॉरो मतलब सॉरो मतलब दुख, इन लोगों का जो दुख है, ये लोग जो विश्वास करते हैं कि ये अमीर लोग जाएँगे और हमें कुछ पैसे हमारा सामान लेकर हमारी कुछ हेल्प करेंगे, तो वो जो उनकी दुख है उनका, और व्हाट इज़ अनसेड, तो वो कुछ कह नहीं पाते, मगर उनका जो दुख है वो उस बात से और उनका ये, उनका दुख कि भाई उनको विश्वास है कि हेल्प करेंगे, पर वो हेल्प नहीं करते हैं तो उनका विश्वास टूटता है। तो इस बात से ज़्यादा ऑथर को दुख होता है। तो ट्रस्टिंग सॉरो का मतलब जो गरीब लोगों का विश्वास है अमीरों के ऊपर कि वो उनकी हेल्प करेंगे, मगर नहीं करते हैं तो उनको दुख होता है, ठीक है ना। तो हियर इससे ज़्यादा, इससे दुख होता है किसको? ऑथर को। Here far from the city we made our roadside stand and asked for some city money to feel in hand. आप देखो वो कह रहे हैं यहाँ पे जो गरीब लोग हैं बेचारे गाँव के, वो कह रहे हैं कि here far from the city, शहर से दूर हम रहते हैं, है ना। We made our road side stand, हमने यहाँ पर एक अपनी दुकान सी बनाई है, ROADSIDE STAND बनाया है कि जिससे कि है ये लोग हमारा सामान खरीद सकें, लोग आते जाते, और हमें क्या कर, क्या कर सकें, कुछ पैसे दे सकें। To feel in hand to try a if it will not make our being expand. इससे हम बहुत बड़े तो नहीं बन जाएँगे, मगर हमारी क्या हो जाएगी, हेल्प हो जाएगी। And give us the life of the moving pictures. अब और हमें क्या मिलेगा, वो कह रहे हैं to try if it will not make our being expand, मतलब इससे हम बहुत बड़े तो नहीं हो जाएँगे, मगर हमारे जो है कुछ लाइवलीहुड की प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। And give us the life of the moving pictures promise that the party in power is said to be keeping from us. अब देखो कह रहे हैं कि जो सब ये किसके लिए आ गई ना बातें, ये आ गई कि भैया ये जो, अ, कहते हैं कि नेता लोग होते हैं, ये क्या कहते हैं जो पॉलिटिशियंस होते हैं, and give us the life of the moving pictures, कि वो कहते हैं हम तुम्हें ज़िंदगी देंगे। मूविंग पिक्चर्स मतलब जो पिक्चरों में काम करते हैं उनकी ज़िंदगी कैसी होती है ना, लग्जरियस होती है, तो हम उनकी तरह तुम्हें लग्जरियस ज़िंदगी देंगे, अच्छी ज़िंदगी देंगे। लग्जरियस का मतलब इनके लिए क्या है सब, अच्छी ज़िंदगी देंगे जिसमें कि इनको अपनी लाइवलीहुड के लिए चिंता ना करनी पड़े। तो वो प्रॉमिस करते हैं उनको। द पार्टी इन पावर, और कौन प्रॉमिस करता है, जो पार्टी पावर में होती है, है ना, is said to be keeping from us, मगर वो उनको असली में वो ज़िंदगी नहीं देते हैं, उल्टा उनको गरीब, गरीब लोगों को गरीब ही रहने देते हैं। वो क्या करते हैं, उनको इन चीज़ों से उल्टा दूर रखते हैं। किन चीज़ों से, जो पैसों से उनको वो कंफर्ट देते ही नहीं है, सब प्रॉमिस करते हैं कि तुम्हें हम अच्छी ज़िंदगी देंगे, मगर वो उनको नहीं देते। What hurt has been allegedly, uh, uh, caused to which scenery? अब देखो, आ, कौन सी द, मतलब उसको चोट पहुँची है, द जो ऑथर है तो उसको ह-, ये हर्ट होता है कि भैया ये हेल्प तो करते नहीं है, वो कहते हैं सीनिक ब्यूटी ख़राब हो गई, इस बात से नहीं, उसको ये फील होता है कि ये लोग उनकी कंडीशन को नहीं समझते हैं। The hurt that a road side stand blots the beautiful scene और the scenic beauty of the surrounding mountains has been allegedly caused.
अब देखो हर्ट, वो कहते हैं जो पहले वाला हर्ट है तो किस, किस कौन सी बात को हर्ट करते हैं, मतलब उनको क्या हर्ट होता है, तो वो वाली बात में हर्ट, इसमें मीनिंग ये है the hurt that a road side stand blots the beautiful scene और the scenic beauty of the surrounding mountains has been allegedly cause. तो वो कहते हैं कि वही, वो कहते हैं कि अभी हमें हर्ट होता है कि सारी सीनिक ब्यूटी ख़राब कर रहा है, तो इसकी बात कर रहा है वो। नेक्स्ट है व्हाट इज़ मोर हर्टफुल, तो क्या ज़्यादा हर्टफुल है to the, uh, than the hurt cause to the scenery, तो है the apathetic attitude is more hurtful than their failure to part with their money. The apathetic attitude किसका, ऑफ द मोटोरिस्ट, जो कारें चलाते हैं अमीर लोगों का, या आप इसमें भी कह सकते हो ऑफ द सिटी ड्वेलर्स का भी कह, सिटी ड्वेलर्स भी लिख सकते हो, is more hurtful than their failure to part with their money, कि वो अपने पैसे तो देते नहीं हैं उनको हेल्प करने के लिए। द एक्सप्रेशन ट्रस्टिंग सॉरो, ये क्या है, एक मेटाफर है। नेक्स्ट आता है हमारा चा-, the roadside stand owners, ये क्या एक्सपेक्ट करते हैं टू गेट सम आर्म्स और charity from the city motorist. तो कुछ चैरिटी वो डिजर्व करते हैं, आर्म्स होते हैं ना, भीख तो नहीं मांगते, मगर वो क्या है यहाँ पे चैरिटी मांगते हैं, क्योंकि जो वर्ड लिखा हुआ है उसमें डोल्स ऑफ ब्रेड, तो उसका मतलब तो होता है चैरिटी की भी। चैरिटी क्या है कि तुम, अ, जैसे हम चैरिटी के लिए क्या होते हैं, क्लब्स ऑर्गेनाइज करते हैं, सामान बनाते हैं, महँगा बेचते हैं, जिससे कि वो वाला पैसा जो है लोगों के, गरीबों के हेल्प के लिए चला जाए। तो इस तरह से यहाँ पे वो चैरिटी की बात कर रहे हैं, इसलिए ये जो वर्ड आना ना चैरिटी, ये ठीक है, ट्रू। नेक्स्ट आता है what does the expression life of the moving pictures imply, pictures of lavish lifestyle shown in movies, ये आएगा इसका। नेक्स्ट आता है, हाँ आप देखो उसका है, अ, क्या कहते हैं, in the context of the extract denying, इसमें अगला वर्ड आएगा हमारा डिनाई करते हैं उसको, उनको दूर ही रखते हैं, डिनाई करते हैं उनको देते ही नहीं है, मना ही मतलब इस तरह से। These line seem to present the point of view of village folk या कंट्री फॉक, कुछ भी लिख सकते हैं। अदर देन का मतलब यह है पिक्चर्स प्रॉमिस, तो इसमें एलिटरेशन है पी पी, है ना। नेक्स्ट देखो the extract presents a disparity, difference है, डिस्पैरिटी है अमीरों और गरीबों के उसमें। नेक्स्ट है it is the, it is in the news that all these pitiful kin are to be bought out and mercifully gathered into the villages. अब देखो क्या है, it is in the news, अब ये खबरों में है क्या, that all these pitiful kin, कि भैया ये सारे जो गरीब लोग हैं, ये जो रहते हैं विलेज के लोग हैं, are to be bought out, इन सबको निकाला जाएगा, मतलब कहाँ से, इस इला, मतलब इनको जो है कहाँ रखा जाएगा, एंड मर्सीफुली गैदर्ड, इनको इकट्ठा किया जाएगा to live in the villages, कि ये बेचारे गाँव में रह सके। Next to the theatre and the store, next to the theatre and the store का मतलब इनको फैसिलिटी दी जाएँगी थिएटर की, स्टोर की, where they won't have to think for themselves any more, जहाँ पे इनको अपने लाइवलीहुड की ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
है ना। वाइल ग्रीडी गुड डूअर्स, मगर देखो होता क्या है, ग्रीडी गुड डूअर्स, ग्रीडी मतलब लालची, गुड डूअर्स मतलब जो दिखावा करते हैं कि भाई पॉलिटिशियंस के लिए आया है कि जो लालची होते हैं मगर दिखावा करते हैं कि भाई हम तो बड़े अच्छे करने वाले हैं। Benefit, benefit, beneficent beast of prey, असली में वो क्या है, अपना ही बेनिफिट करते हैं। बीस्ट ऑफ प्रे मतलब वो इन गरीब लोगों का समझ लो शिकार करके अपना फ़ायदा उठाते हैं। स्वॉन ओवर देयर लाइफ्स, वो उनके ऊपर एक झुंड, स्वॉन क्या होता है ना, एक झुंड की तरह उनके ऊपर फैले रहते हैं, क्योंकि वो उनके ऊपर क्यों फैल के रहते हैं कि भैया ये तो गरीब के गरीब ही रहे और उनकी, उनके लिए जो पैसा होता है वो खुद के ऊपर इस्तेमाल कर लेते हैं। तो swarm over their lives enforcing benefits, उनके ऊपर ज़बरदस्ती मिला देते हैं कि तुम्हें हम ये बेनिफिट्स देंगे। That are calculated to soothe them out of their beds, और वो कैलकुलेट किया जाता है किसको आराम देने के लिए, खुद को आराम देने के लिए। And by teaching them how to sleep, और वो उनको सिखाते हैं कि तुम कैसे आराम से सो सकते हो, है ना। मतलब कि तुम्हें आराम से सोने का मतलब यह है कि तुम्हें किस तरह से पैसा आराम से मिल जाएगा, तुम्हारी ज़िंदगी कैसे आराम से चलेगी। मगर क्या होता है, दे स्लीप ऑल डे, उल्टा ये जो पॉलिटिशियंस होते हैं ये खुद आराम की ज़िंदगी जीते हैं इनके ऊपर, इनको, अ, इस तरह से शिकार करके, इनकी मतलब इनसे इनके लिए पैसा मांगते हैं और वो खर्च वो क्या करते हैं, अपने ऊपर ही कर लेते हैं। Destroy their sleeping at night the ancient way, मगर क्या करते हैं, इनकी तो रातों की नींद भी वो उड़ा देते हैं, खुद दिन में सोते हैं। खुद दिन में सोते हैं मतलब खुद ऐश करते हैं और उनकी तो रातों की नींद भी उड़ा देते हैं, ये कहकर कि तुम आराम से सोओगे, तुम आराम से सोओगे मतलब तुम आराम से ज़िंदगी काटोगे, मगर उल्टा होता है। The expression all these pitiful kin here most probably refers to the poor village folk. Next का आएगा मर्सीफुली गैदर्ड। नेक्स्ट में है हमारा alliteration. Any problem you can ask me in the comment box. आपको इससे ज़्यादा कोई ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करेगा, जैसे आई एम एक्सप्लेनिंग यू कि मैं आपको एक एक पॉइंट बता रही हूँ, कि डिटेल बता रही हूँ। So please subscribe to my channel and get the benefit for your exams, where these people will not have to worry about their livelihood. Next आता है What are the good doers? Good doers are the crooked politicians and the capitalists. They have been called greedy and beneficent beasts of prey because they are actually greedy for power and pelf, and actually they want the poor to remain poor. They exploit common people for their vested interest. No other channel will support you so much as I am supporting you. So please subscribe to my channel.
नेक्स्ट आएगा the compassionability listens to them feel their pain and provide them all possible help क्योंकि इसके अंदर बताना ना कौन सा नहीं है, ना वाला बताना है। नेक्स्ट आता है select the word select the word that will complete the sentence appropriately तो इसमें आएगा हमारा एक्सप्लॉयटेशन नेक्स्ट का जो आंसर आएगा एक्सप्लॉयटेशन के बाद, इसके बाद जो अगला आंसर आएगा वो होगा हमारा ये डी वाला ऑप्शन ठीक है? नेक्स्ट आएगा हाँ एंड ऑक्सीमोरोन मोरोन वाला तो ऑक्सीमोरोन में क्या होता है दो वर्ड्स होते हैं जिनके ऑपोजिट मीनिंग्स होते हैं। तो ग्रीडी लालची गुड डूअर्स अच्छे करने वाले तो ग्रीडी गुड डूअर्स पहला हो जाएगा, दूसरा एनफोर्सिंग बेनिफिट्स हो जाएगा। एनफोर्स करना किसी के ऊपर ज़बरदस्ती लादना और बेनिफिट करना किसी को लाभ देना। और तीसरा आप ये है इसमें बेनिफिशिएंट बीस्ट ऑफ़ प्रे ठीक है ना? बेनिफिशियल मतलब किसी को लाभ देना और बीस्ट ऑफ़ प्रे मतलब किसी के ऊपर शिकार करना, है ना? वो उस टाइप में। Sometimes I feel myself I can hardly bear the thought of so much childish longing in vain अब देखो वो कह रहा है ऑथर की मुझे जो है sometimes I feel myself I can hardly bear क्या वो कहता है मुझसे मतलब कभी कभी तो मुझसे लगता है कि बर्दाश्त नहीं होगा। The thought of as much childish longing childish longing का मतलब इतना जैसे बच्चे को मतलब इंतज़ार हो जाता है ना किसी चीज़ का। और जैसे कि मेरे पापा ये लेके आएँगे तो इंतज़ार हो जाता है कि भैया आ रहे हैं, आ रहे हैं और बार बार चक्कर काटता रहता है इंतज़ार में। तो इसी तरह से ये चाइल्डिश लॉन्गिंग कह रहे हैं। चाइल्डिश लॉन्गिंग किसकी है? इन ROADSIDE STAND वालों की, इन गरीब लोगों की। अब वो किसके लिए लॉन्गिंग है? इंतज़ार है, किसकी इंतज़ार है? The sadness the sadness that lurks near the open window there. जो छोटी सी खिड़की खुली होती है उनकी दुकान में, वो जो स्टैंड में जो मतलब दुकानें सी बनी उनकी, उसमें जो छोटी सी खिड़की होती है, एक उदासी सी छाई होती है उनके चेहरे पर। That waits all day जो पूरा दिन इंतज़ार करते हैं इन ऑलमोस्ट ओपन प्रेयर और भगवान से क्या करते रहते हैं, मांगते रहते हैं। क्या मांगते रहते हैं? For the squeal of brakes कि कोई गाड़ी आए और वो ब्रेक लगाकर यहाँ पर रुके। तो गाड़ी कब कैसे रुकेगी? जब वो ब्रेक लगाएगी। तो उसके इंतज़ार में रहते हैं कि कोई ब्रेक लगाए, यहाँ पर रुके। The sound of a stopping car की आवाज़ आए कि कोई गाड़ी रुक गई है। मतलब वो किसके इंतज़ार में रहते हैं? लॉन्ग करते हैं बच्चे की, मतलब जैसे बच्चे का इंतज़ार करता है किसी चीज़ की, इसी तरह से उनकी किसकी लॉन्गिंग है कि एक कोई भी गाड़ी आकर रुके। अब वो क्यों रुके? आकर रुके। Of all the thousand selfish cars at pass कि कोई भी रुके, आके हज़ारों गाड़ियाँ निकलती हैं उसमें से कोई रुके। Just one to inquire what a farmer's prices are, और उनके सामान की कीमत उनसे पूछे। तो सामान की कीमत तो तभी पूछेगा जब वो उनसे खरीदेगा, भाई ये कितने का है, है ना। तो और उनसे उनके सामान की कीमत पूछे।
तो आंसर्स देखो, what quality of the speaker is evident in the first line of the extract? Emotional. Next है childish longing of the poor roadside stand owners in vain because the car drivers do not stop their car at the roadside stand to purchase from these rural folk. The sadness near the open window is caused by city dwellers who do not halt there to share their money in return for their stuff like berries and vegetables. Lines third and fourth में जो आता है वो आएगा माइजरी एंड पेशेंस। कंप्लीट करना है hope. The expression selfish cars ये है ट्रांसफर्ड एपिथेट। अगर आपको नहीं कोई आंसर समझ में आता है then please you can ask me. Next आता है mean minded. Only one of the selfish car owners out of thousand to inquire about the prices of the produce of the farmers. Only one of the selfish car owners out of the thousands. And one did stop but only to plough up grass. अब उनमें से एक रुक जाता है, मगर वो किस लिए रुक जाता है? क्योंकि उसको अपनी गाड़ी को बैक करना है, है ना। In using the yard to back and turn around, उनके यार्ड को यूज़ करता है गाड़ी को अपना, वो जैसे सीधा जा रहा है उसको वापस करना है, टर्न होना है, तो सिर्फ उतना ही वो टर्न होने के लिए उनकी यूज़ करता है यार्ड को। And another to ask the way to where it was bound. अगर दूसरे नंबर पे कोई रुक गया तो वो रास्ता पूछता है कि भैया यही रास्ता जा रहा है ना, वहाँ पर हमें जाना है तो। और जो तीसरा है and another to ask could they sell it a gallon of gas. अब तीसरा जो है वो इसलिए रुक रहा है कि भैया पूछ रहा है कि यहाँ पे गैस भर जाएगी क्या उनकी कार में, तो क्योंकि उसकी कार की हवा कम हो रही है। They could not this crossly they had done they had none didn't it see. तो उनको क्या दिखाई नहीं देता तीसरे वाले को, यहाँ पे कार भरने की कोई जगह नहीं है, वो तो सब्जियाँ और बेचारे किसान हैं और क्या बेच रहे हैं, सब्जी और फल बेच रहे हैं। तो वो उन्हें और भी गुस्सा आ जाता है कि मतलब जो चीज़ वो दे ही नहीं रहे तो उसको पूछ रहे हैं वो। The words one and another in this extract refer to selfish car owners और car born city, city dwellers. Next का आएगा केयरलेस। उसके बाद आता है हमारा where does this road lead to mister. Why did the roadside owner feel that the car driver was rude and insensitive? Because he inquired, because he inquired for a gallon of gas, which he could clearly see that they were farmers selling fruits and vegetables and not gas. अगले का ट्रू आएगा। नेक्स्ट आएगा हमारा पर्सोनिफिकेशन। अगर हम किसी को इंसान की तरह देखते हैं तो क्या हो जाता है, पर्सोनिफिकेशन पोएटिक डिवाइस हो जाता है। और नेक्स्ट का आएगा डी वाला, it could be seen from quite a distance. So thank you, thank you for watching my video. Any problem ask me in the comment box.